Good morning students, जैसा आप जानते हैं, अभी हम major classification of sentences और clause analysis देख रहे थे मैंने आपको compound sentences के बारे में बताया, हम compound sentences के connectors कर रहे थे अब नया connector देखेंगे, conjunctions of compound sentences अभी तक हमने देखा and, both and, not only but also, इसके अलावा but, still or yet अब देखेंगे for इस sentence में जिनमें हम for लगाते हैं, इसमें main clause में effect रहता है कोई भी काम का effect यानि result परिणाव main clause shows effect और result and जो इसका coordinate clause रहेगा it shows the cause or reason it shows the effect main clause shows the effect or result coordinate clause shows the cause or reason जैसे he is tired he has been playing for two hours या इसको since कर लीजे जिससे आप फॉर फॉर में confused ना हो he has been playing since morning अब आपके सामने effect पहले है वो थका हुआ है वो क्यूं थका हुआ है क्यूंकि वो सुबा से खेल रहा था तो he is tired he is और मैं clear लिखती हूँ जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आए he is tired for he has been playing since morning किसी तरह से the police stopped him stopped him he was driving a car at a very high speed the police stopped him he was driving a car at a very high speed at a very high speed police था उसे रोक दिया क्योंकि वो कार चला रहा था बहुत ही तेज स्पीड पर तो उपर वाला जो में क्लोज है वो आपको बता रहा है देखिए पुलिस टॉप डिम यह है इफेक्ट या रुजल्ट और उसके बाद आपने लगाया कंजंक्शन कंजंक्शन के बाद में जो सेंटेंस आ रहा है वो है वो आपको कॉस दे रहा है रीजन दे रहा है कि ऐसा क्यों हुआ इसी तरह से एक सेंटन्स और कीजिए जैसे क्या प्याद रहा हैं टक रहा है वो है वो है वो है जैसी तरह में शेच और रहा है वो इस बाद रहा है भी आद्सों के ऑसे बाद कीजिए झेजिए भी और बेस्वाब कीजिए दिखे लुब और राद कर दो दोगे, इस बॉद दोगा इस दोगे रादेग प्रेट दोगे, हैं दोगे लुदे बाल में तो बहुंदे जाद अब आपको देखना यह है कि मेन क्लाउज आपका इफेक्ट या रिजल्ट शो करेगा he did not drink milk for his brother had dropped a dirty ball in it अब आपको इस तरह से आपने देखा कि फॉर से जो सेंटेंस को हम जॉइन करते हैं उसमें मेन क्लॉज रिजल्ट बताता है एफेक्ट बताता है और जो कोडिने क्लॉज होता है वो कॉज या रीजन बताता है इसी तरह से इसी से मिलता जूलता एक और कनेक्टर है which is therefore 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 का मतलब इसलिए इस conjunction में आपको ध्यान रखना है इस प्रकार के जो sentences बनेंगे उसमें main clause जोसर कहस वड़ेंगे कास जोसर कास कोई जोसर कहसे ची लेखिंते σ वेखि़ जोसर कहसे जोस्टा थाлав owes יש जोसर कहस्ता-क कोईव थास्ता जोस्ट थास्ता तर थाफिश्टाव प्रचाव यवाज सब्सेय सुज्ट। शोज इफेक्ट और रिजल्ट आप देख सकते हैं फॉर और देफोर में यह डिफरेंस है फ़र में रिजन सो करेगा प्रिजल्ट एफेक्ट शो करेगा और जो कोड्रिρί anecdote लोग वो कॉज्स या रिजल्ट शो करेगा जबकि यहाँ आप है पहले कॉज्स या रिजल्ट शो करेगा जैसे, I was ill, I could not go to the office. जैसे, I was ill, I could not go to the office. बीमार था, इसलिए office नहीं जा पाया. में जो करेगा, cause, I was ill, therefore, I could not go to the office. बीमार था, इसलिए office नहीं जा पाया. Likewise, इसी तरह से sentences और बना के देखिये. जैसे, he was not in the class. जैसे, he was marked absent. जैसे, he was not in the class. He was marked absent. जैसे, he was not in the class. जैसे, he was marked absent. Therefore, he was marked absent. इसलिए उसको absent marked कर दिया गया. I think, आप इसको अच्छी तरह से समझ के होंगे. अब हमारा अगला कनेक्टर है, so. मैं आपको बता दू, so और therefore, बिल्कुल same. कोई फर्क नहीं है. आपने जहाँ-जहाँ therefore यूज किया है, वहाँ आप उसको बहुत आसानी से so से replace कर सकते हैं. जहाँ जहाँ. कि इसमें भी सेम चीज होती है में क्लाउस कॉस बताएगा कारण बताएगा और कोर्डिनेट क्लाउस उसका रेजल्ट या इफेक्ट बताएगा जैसे he was suffering from fever व्होलिज और श्यवीड॔ व्होलिक व्होलिक निव्य। he was suffering from fever suffering from fever so he could not go to school he could not go to school this is it the shops were closed we return without shopping we return without shopping the shops were closed so we return without shopping we return to school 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 और यूज़ होता है दोनों में से कोई एक और और आईदर और लगभग एक जैसे हैं और जैसे और इस यूज़ और टू पॉसिबिटीज जैसे वर्कार्ट यूवल से सिंप्ली मैंनत करो नहीं तो फेल हो जाओगे वर्कार्ट और यूवल फेल you may read you may go to sleep you may read or go sleep सुरी में गोटू स्कूल लिखा है इसको स्लीप कर दीजिए यू में गोटू स्लीप यू मेरी और गोटू स्लीप इस तरह से और इसी से मिलता जूलता कनेक्टर है आईदर और आईदर और चब दो ओप्शन्स दिये गया है यू में से एक आपको सेलेक्ट करना हूँ तो आप आईदर और का इस्तेमाल करेंगे दो ओप्शन्स दिये हैं और दोनों में से किसी एक ओप्शन को सेलेक्ट करना है जैसे यू कैन रे दिन रख you can write in English you can write in Hindi two languages you can write in English you can write in Hindi अब first option के पहले आईदर लगाई है second option के पहले और लगाई है you can write आईदर in English or in Hindi you may study you may play football you may study you may play football किस तर से बनाएंगे first option के पहले आईदर लगाई है second option के पहले or you may either study or play football you can go for shopping you can go for shopping stay at home stay at home you can go for shopping you can stay at home अब यहां पर दो आप्शन्स आप के पास you can either you can either first option के पहले आईदर shopping पे जाना you can either go for shopping or stay at home or stay at home so this is your connector either or now the last one not and neither not before we begin just see it once again and see if you can make sentences either or let's see okay जिसे आपने either or देखा इसी तरह का एक और कनेक्टर है that is neither nor उससे पहले हमें एक कनेक्टर लेंगे नौर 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 में दोनो ही जो clauses होते हैं main और main यानि principle clause आपका और coordinator clause जो होता है दोनो ही negative होते हैं meaning दोनो में ही negation आपको दिखेगा जैसे आशा did not do her homework आशा did not bring her notebook आशा ने अपना homework नहीं किया आशा अपनी notebook को लेकर भी नहीं आई अब दोनों ही sentence negative है यहाँ एक ठ्यान रखना है नौर का जो structure होता है आप नौर जहां लगाएंगे नौर के बाद helping verb आएगी यानि कि सहाय क्रिया उसके बाद subject उसके बाद verb जो मुखे क्रिया होगी वो इस structure को follow करते हुए नौर को आप attach करेंगे अपने coordinating coordinate clause के पहले जैसे चलिए इसको शुरू करते हैं आशा did not do her homework अब आशा did not bring her notebook यहाँ पे नौर लगाना है आपको नौर helping verb क्या है यहाँ did subject already आ चुका है आशा तो आप यहाँ पे आशा की जगा प्रोनाउन करिये शी नौर डिट शी ब्रिंग वर्भो गई हमारी ब्रिंग अर नौर्ट बॉक इसी तरह से वी दिए्ट लगो, नियुके अस्टंवड़ इसक्ती आशीड़ आशीड़ रची लग novelty फॉकशना हैWow we did not play football we did not read books चलिए बनाई कैसे बनेगा we did not play football no helping verb लाई है नो डिट वी रीट बुक्स ठीक है जिस तरह से यह कनेक्टर है इसी से मिलता जूलता एक कनेक्टर और है विच इस कॉंट्री तो आइदर और आइदर और से उल्टा होता है नाइदर नौ नाइदर नौ विल्कि इसके बीच में थोड़ा सा गैप डाल दीजिए जिससे यह एक साथ नहीं आता है ऐसे नाइदर नौ दो आप्शन्स तोनो नेगेटिव और फर्स्ट आप्शन के पहले नाइदर सेकंड आप्शन के पहले नौ येवेवेश बीच हाईदर नाइदर नाइद врे महाईद है नाइदर नेए नाइदर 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 ने नौ येसे? the girls did not join excursion the girls did not join picnic the options to no negative the girls neither joined excursion the girls neither joined excursion nor picnic he does not use his bicycle he does not give it to his brother he does not use his bicycle he does not give it to his brother he neither uses his bicycle nor gives it to his brother इस तरह से दो पॉसिबिलिटीज जब नेगिटिव में होंगी तो हम neither nor का उपयोग करेंगे ध्यान ये रखना है कि ये फिर्स्ट जो अप्शिन रहेगा उसके पहले neither second option के पहले नौर तो इस तरह से हमने देखा कि कौन कौन से आप चलते हैं अपने तीसरे फॉर्म में थर्ड टाइप अप सेंटेंस विच इस कॉंप्लेक्स सेंटेंस कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स सेंटेंस में तीन टाइप के क्लॉस होते हैं पहला नाउन या नॉमिनल क्लॉस दूसरा रलिटिव या अध्जिक्टिवल क्लॉस या अध्वर्ब क्लॉस या अध्वर्ब क्लॉस नाउन क्लॉस एड्जिक्टिवल क्लॉस और अड्वर्ब क्लॉस ब्रैकेट को यहां पर क्लॉस कर दीजिए तैट विल बेटर नाउन नॉमिनल रिलेटिव या अध्जिक्टिवल अध्वर्ब क्लॉस सबसे पहले हम देखेंगे वाट नाउन क्लॉस नाउन क्लॉस क्या होता है पहला नाउन क्लॉस यह नाउन क्लॉस नाउन क्लॉस यह रूप अग्वर्ब क्लॉस अनाउन क्लॉस इस ग्रूप ऑर त्स which contains a subject and predicate of its own, a subject and predicate of its own, and does the work of a noun. Hindi मैं समझ लिजे इसको. Noun clause, शब्दों का समूह, जिसमें एक subject and predicate, अपना ही subject and predicate होता है, और वो संग्या या noun का कारे करता है. किस तरह से इसके uses होते हैं, किसके सुरूप में noun clause use होता है, चलिए आपको बताते हैं, आगे. Noun clause, सबसे पहले इसका use, the subject of a verb. किसी क्रिया के subject के रूप में. इसमें ध्यान रखना ये है, noun clause पहले आता है, और principal clause बाद में आता है. noun clause comes first, and the principal clause later, बाद में आएगा. इस टाइब के sentence में, it is hidden, चुपा हुआ रहता है. जब आप sentence को join करेंगे तो, और तीसरे चीज़, इस, it begins with w-h words, what, who, where, when, इन से w-h words से ये start होता है. जैसे, it is true what you say. एक sentence, एक हमने आपको example दिया, it is true what you say. अब इसको जोड़ना है, what से शुरू कीचे, what you say is true. यहाँ पर देखिए, is जो है, यह हमारी वर्ब है. say is helping verb, say main verb. जो तुम कहते हो, वो सही है. तो यह subject का काम कर रहा है, what you say is true. तो इस तरह से, noun clause का एक काम आपने देखा, किस तरह से वो किसी वर्ब के subject के लिए काम करता है. इसका और example लीजे. पहला sentence, it is not legible. दूसरा sentence, what you write. it is not legible. जो तुम लिखते हो, पढ़ाने जाता, what you write. स्टार्ट करेंगे what से? what you write is not legible. what you write is not legible. इसी तरह से? इसी तरह से? इस तरह से? इस तरह से? इस अंसर्टेंगे जाता है? यह इसको आई शाल रिटर्ण वन आई शाल रिटर्ण यहां पर आपने कंजंक्शन लगा के जोड़ा है विन आई शाल रिटर्ण इस नौट इस अनसर टेन यह इस नौट सर्ट तो इस तरह से आपने देखा कि सब्जेक्ट ऑफ वर्ब के रूप में नाउन क्लास का इस्तेमाल किस प्रकार से होता है इसके बाद नेक्स क्लास में हम देखेंगे इसके अलावा और कौन कौन से यूजर्स हैं नाउन क्लास के थैंक्यू